हेलो दोस्तों, NCERT की जर्नी में आप लोगों का स्वागत है। NCERT सबसे इम्पॉर्टेंट रोल निभाता है। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो Ctet हो, STET हो, UPSC हो या कोई भी psc हो, तो आज हम लोग class 6 science के सातवें चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। और इस चैप्टर का शीर्षक क्या है? पौधे को जानिए। यानी इस चैप्टर में हम लोग क्या-क्या जानने वाले हैं। पौधे को जानेंगे, पौधे के पार्ट्स के बारे में जानेंगे, उसका क्या यूज होता है यह जानेंगे, और हर चीज़ ब्रीफली होगा क्योंकि class 6 का ही चैप्टर है। तो चलिए शुरू करते हैं। बाहर निकलकर अपने चारों ओर के पौधों का परीक्षण कीजिए। आप क्या देखते हैं? आप देखते हैं कि कुछ पौधे छोटे हैं, कुछ विशालकाय हैं, जबकि कुछ धरती पर हरे धब्बों की तरह दिखाई देते हैं, मतलब इतने ज़्यादा छोटे हैं। कुछ पौधों की पत्तियां हरी होती है, जबकि कुछ की पत्तियां लालिमा युक्त होती है, बिल्कुल आपने देखा होगा। और कुछ पौधे के फूल बड़े एवं लाल हैं, जबकि कुछ नीले तथा कुछ पौधों में पुष्प ही नहीं होते हैं। आपने अपने घर के आसपास, विद्यालय के रास्ते में, बाग बगीचे में, विद्यालय के प्रांगण में अनेक हरे पौधों को देखे होंगे। आइए अब हम पौधे के विभिन्न भागों के विषय में जानते हैं। अब एक चित्र है आपके सामने 7.1, इसमें पौधे के भाग को दर्शाया गया है। पौधे के क्या-क्या भाग हैं देखिए, उसमें रंग भरने के लिए बच्चों को कहा गया है। तो देखिए, ये जो नीचे का हिस्सा है, इसमें हाँ जो दिख रहा है आपको, ये क्या है? ये है पौधे का जड़, जो सबसे जो जमीन के अंदर रहता है। उसके बाद ये वाला हिस्सा, ये क्या है? ये है पौधे का तना। इसको क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे पौधे का तना। अब ये जो दिख रहा है ये क्या है? ये है पत्तियां, और यहाँ ऊपर पे क्या है? फूल, और हो सकता है फल भी हो, लेकिन पता नहीं चल पा रहा। तो ये क्या है? ये पौधे के भाग हैं। आइए प्रकृति की सैर करें और हम लोग पौधे से मित्रता करें और इस विषय के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं। शाक, झाड़ी एवं वृक्ष। अब देखिए क्रियाकलाप दिया हुआ है इनके समझने के लिए। क्या क्रियाकलाप है कि उन पौधों के तने एवं शाखाओं को ध्यानपूर्वक देखिए जो आपसे कम लंबे हैं, जिनकी लंबाई लगभग आपके बराबर है तथा जो आपसे बहुत अधिक लंबे हो। आपके आसपास इस तरह के पौधे मिलेंगे। इसके तने को स्पर्श कीजिए और यह जानने के लिए कि तना कितना कोमल है अथवा कठोर, इसे धीरे से एक और मोड़ने का प्रयास कीजिए और ध्यान रहे कि वह टूटे ना। जब आप ऐसा करिएगा तो देखिएगा क्या कि कुछ के तने क्या होते हैं, एकदम मजबूत होते हैं और कुछ के लचीले होते हैं। कुछ पे अपन नाखून से कुरेदिएगा तो उस पर निशान आ जाता है और कुछ पे नहीं आता है। अब हम यह भी जानना चाहिए कि शाखाएँ भूमि के पास तने के आधार से अथवा कुछ ऊंचाई के बाद निकलती है। जैसे इसमें देखिए यहाँ पे चित्र में ये कहाँ से निकला, एक ऊंचाई के बाद, मतलब इस स्थिति के बाद से। तो सारणी एक है, इसमें कुछ पौधों के बारे में बताया गया है कि आप लोग देख रहे हो, जैसे टमाटर वो क्या है, वो आपसे छोटा है या नहीं, हाँ छोटा है, कोमल है, हाँ है, मोटा है, नहीं है, कठोर नहीं है। तने के आधार से तने को, तने कहाँ से निकलते हैं और इसको किस वर्ग में रखेंगे, तो आगे अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं। अब यहाँ पर देखिए एक बात बताया गया है क्या कि पौधों को कम से कम क्षति पहुँचाने के लिए बच्चों को बार-बार पौधे को उखाड़ने के लिए मत बोलिए। चार पाँच विद्यार्थियों के समूह में यह कार्य करवाए जिससे कि कम पौधे उखड़े। और जब भी पौधे उखाड़ के लाना हो तो हमें किस पौधे का अध्ययन करना चाहिए, खरपतवार का, जो कि उखड़ जाए या हट जाए तो ज़्यादा अच्छा है। अब देखिए पौधे को इन्हीं चीज़ों के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। कौन-कौन सा वो भाग है? वो है शाक, झाड़ी एवं वृक्ष। शाक जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, हर्ब्स भी बोलते हैं। उसके बाद आता है झाड़ी, इसको सब्स बोलते हैं, और वृक्ष यानी कि ट्रीज। इसके बारे में अब आगे पढ़ने वाले। अब देखिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात दिया गया है, क्या? हरे एवं कोमल तने वाले पौधे क्या कहलाते हैं, शाक कहलाते हैं, जो सामान्यतः छोटे होते हैं। अब इस चित्र में देखिए यहाँ पे ये जो पौधा है यह क्या है, यह है शाक, और इसमें कोई ज़्यादा शाखाएँ नहीं होती है, एक ही शाखा नॉर्मली होती है, उसी में पत्तियाँ लग जाती हैं। कुछ पौधों में शाखाएँ तने के आधार से के समीप से निकलती है, तना कठोर होता है परंतु अधिक मोटा नहीं होता, इन्हें झाड़ी कहते हैं। अब देखिए इसमें क्या होता है ना कि जैसे देखिए ये जमीन है, इसके अंदर तो खैर जड़ होता है। अब यहाँ से तना निकलता है, ये मूल तना होता है, उसमें पत्तियाँ लगती है, लेकिन इसमें क्या होता है कि यहीं से और ज़्यादा तने निकलती रहती है, यानी ऐसा नहीं कि ऊपर जाके निकलेगा, ऐसे इस तरह से बहुत सारे तना निकल जाएँगे। तो इसी को क्या बोलते हैं, झाड़ी बोला जाता है। यहाँ देखिए दिया हुआ है, इसी को क्या बोलते हैं, झाड़ी बोलते हैं। और झाड़ी जो है सब, इसका चित्र दिया हुआ है ये वाला। और कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिसका तना क्या होता है, बहुत कठोर होता है और ये बड़े होते हैं और इसके ऊपर से शाखाएँ निकलती हैं जिसमें पत्तियाँ लगती हैं, तो इसे क्या बोलते हैं, इसे वृक्ष बोलते हैं। तो वृक्ष और झाड़ी में क्या अंतर है? झाड़ी में क्या होता है कि एकदम जमीन के पास से ही कई सारी शाखाएँ निकलती रहती निकलती रहती है, जबकि वृक्ष में क्या होता है, वो सीधा ऊपर जाता है और उससे शाखाएँ निकलती हैं।
यहाँ पे देखिए वही दिया हुआ है कि कुछ पौधे बहुत ऊंचे होते हैं, इनके तने सुदृढ़ एवं भूरे होते हैं। इनमें शाखाएं भूमि से अधिक ऊंचाई पर तने के ऊपरी भाग से निकलती हैं। इसी को क्या बोला जाता है? वृक्ष। अब पहेली जो है वो जानना चाहती है कि मनी प्लांट, सेम, लौकी, अंगूर के तने किस प्रकार के हैं। इनमें तो कुछ पौधे को देखिए, ये साग, झाड़ी और पेड़ से किस प्रकार भिन्न है? क्या ये साग, झाड़ी और पेड़ हैं? अगर नहीं तो उसे किस प्रकार भिन्न है? तो देखिए, इन जो पौधे हैं, मनी प्लांट हो गया, सेम, लौकी, अंगूर, इसके तने क्या होते हैं? ये कमजोर होते हैं, ये खड़े नहीं रह सकते हैं, तो इन्हें लता बोला जाता है। इन्हें क्या बोला जाता है? लता। अब ये लता भी दो तरह के होते हैं, एक होता है विसर्पी लता और दूसरा क्या होता है? दूसरा होता है आरोही लता। अब वैसा लता जो जमीन पे फैल जाता है उसको क्या बोलते हैं? विसर्पी लता या फिर क्रीपर्स। और वैसा लता जो कि अपने आसपास अगर कुछ मिल गया तो उसको पकड़ पकड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं। आप देखिएगा कि इस तरह के लता में जैसे नहीं छोटे छोटे कीड़ों के सींग टाइप निकलता है, उस तरह से इससे निकलता है सिरा, और वो सिरा पकड़ पकड़ के ये ऊपर की तरफ बढ़ जाते हैं। अगर बांस हो तो बांस पे चढ़ जाएंगी, कभी कभी घर के छत पे भी चढ़ जाती हैं, तो इन्हें आरोही लता कहा जाता है। इसे हम लोग बोलते हैं क्लिम्बर, जैसे इस चित्र में एक क्लिम्बर को दिखाया गया है। ये साग, झाड़ी और पेड़ों से भिन्न होते हैं। आपने आप घर के आसपास देखा होगा, जैसे कद्दू का हो गया, खीरे का हो गया, ये सारा आपने जरूर देखा होगा। और मनी प्लांट तो खैर आप लोगों के घर में होगा ही। संभवतः आप अपने विद्यालय अथवा घर पर कुछ पौधों की देखभाल करते होंगे। अपने घर अथवा विद्यालय में पाए जाने वाले वृक्ष, झाड़ी अथवा विसर्पी लता के दो दो उदाहरण लिखिए, लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक क्रियाकलाप दिया गया है। इस क्रियाकलाप के लिए एक गिलास जल, स्याही, शाकीय पौधा और एक ब्लेड चाहिए। क्या क्या? एक गिलास लिया, देखिए एक गिलास लिया और इस गिलास को जल से तिहाई भर दिया और उसमें लाल स्याही की कुछ बूंदें डाल दी। इसीलिए ये देख रहे हैं ये क्या है, ये लाल दिख रहा है। साग के तने को आधार से काट करके गिलास में डाल दिया, देखिए काट के डाल दिया और इसका अवलोकन किया। कुछ देर के बाद हम क्या देखें कि इस साग का कुछ हिस्सा जो है ना, ऊपर का भी हिस्सा क्या दिखने लगता है, लाल दिखने लगता है। ऐसा क्यों हुआ? और उसके बाद जब तने को निकाल के बीच से काटिएगा तो उसमें आपको देखिए क्या दिखेगा, लाल।
छोटे छोटे बूंदे टाइप का दिखेगा। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि इस तने से होकर के जल ऊपर की ओर गया। यहाँ देखिए, यहाँ पानी में क्या था? ये जल था जो कि लाल रंग का है, तो तना काट के डालते, इससे चढ़ करके ऊपर की ओर जल गया और वह पत्तियों तक भी पहुंच गया। इससे हमें क्या पता चला? पता चला कि तना जो है ना, नीचे से ऊपर की ओर पहुंचाता है किसको? जल को। तो जल को ही नहीं पहुंचाता, जल के साथ साथ खनिज लवण को भी साथ साथ ऊपर पहुंचाता है। यह क्या करता है? उसे पत्तियों तक पहुंचाता है और पत्तियों में जो भोजन बनता है उसे फिर पेड़ के अन्य भागों तक पहुंचाता है, जो कि आगे देखने वाले हैं। आप देखिए वो कहाँ पे पहुंचाता है? पहले खनिज लवण जल को पत्तियों में, और जल तथा खनिज लवण तने की नालिकाओं द्वारा पत्तियों और पौधों के अन्य भागों में पहुंचते हैं। अब एक और प्रयोग किया था पहेली ने, क्या है कि पहेली ने सफेद फूल वाले शाक के साथ यह क्रियाकलाप किया, तो उसने क्या देखा कि सफेद वा, फूल वाली एक शाखा गिलास ए में रखा, उसमें लाल स्याही की बूंदें डाल दी, देखिए यहाँ पे, तथा दूसरी शाखा के साथ उसने कौतूहलपूर्वक कार्य को उसने इसकी लंबाई को मतलब उसी का दूसरी शाखा को काट करके और उसमें स्याही डाल दिया, कौन सी? ब्लू कलर की, मतलब नीली रंग की। अब देखिए क्या हुआ, उसने देखा कि थोड़ी देर के बाद कि लाल रंग के अनेक धब्बे तने के अंदर वृत्ताकार रूप में व्यवस्थित हो गए हैं। मतलब इसके ऊपर लाल भी चला गया और क्या चला गया, स्याही नीले रंग का भी चला गया और वह व्यवस्थित हो गया। अब हम आगे देखेंगे पत्ती के बारे में। पत्तियां सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर मतलब दुनिया में जो भी खाना बनाने वाला यानी उत्पादक जो है प्राथमिक, वो कौन है? वह पत्तियां ही हैं। पत्तियों के कारण ही पेड़ भोजन उत्पादन कर पाते हैं। अपने आसपास के पौधों की पत्तियों को देखिए, देखिएगा कि उसका आकार, आकृति और रंग क्या है, एक जैसे नहीं है, वो सब अलग हैं। और जब तने से किस प्रकार जुड़ी हुई है, तो तने से एक डंठल से जुड़ी होती है, उसी को पर्णवृंत बोलते हैं। जिस डंठल से पत्तियां जुड़ी होती हैं उसको क्या बोलते हैं? पर्णवृंत। अब देखिए यहाँ पे एक चित्र दिया हुआ है। इस चित्र में एक पत्ती दिया हुआ है, हरे रंग का है, और इस चित्र में जो ये हिस्सा है, इस दोनों को क्या बोलते हैं? पटल बोलते हैं या लेमिना कह सकते हैं। और ये जो हिस्सा है डंठल, जिसके द्वारा पत्तियां तने से लगी होती है, इसे क्या बोला जाता है? पेटल।
अब देखिए, पत्तियों के चपटे हरे भाग को फलक कहते हैं, जो कि हमने अभी देख लिया। क्या आप अपने आसपास के पौधों की पत्तियों के इन भागों को देखिएगा, जब फलक को देखिएगा ना, वो और मज़ेदार है। उसमें क्या एक लाइनिंग दिखेगी, उसके बाद इसमें और भी कई लाइन इस तरह से दिखेंगी, जो किसी भी पत्तियों के फलक को आप लोग देखिएगा। अब हम लोग आगे उसको पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे एक क्रियाकलाप दिया गया है बच्चों के लिए कि एक सफ़ेद कागज़ अथवा अपने कॉपी के पन्ने के नीचे एक पत्ती को रखिए और पत्ती को रख कर पेंसिल से उस पर घिसिए। इससे क्या होगा, उस पर एक संरचना अंकित हो जाएगी उस पत्ती का, और वो क्या होगा, एक रेखा टाइप का होगा, इस तरह से हो जाएगा। जैसे ये अगर पत्तियां हैं तो इस तरह से एक हो जाएगा। तो ये जो लाइनिंग लाइनिंग दिख रही है, इसको क्या बोलते हैं, इसे बोला जाता है सिरा। और इसके बीच में एक सेंटर में दिखेगा एक लाइन इस तरह से, उसे बोला जाता है मध्य सिरा, यानी कि वेन्स हैं। किसकी वेन्स हैं? पत्तियों की वेन्स है। और जो मध्य सिरा होता है इसको क्या बोलते हैं, मिड रिब बोलते हैं। आइए अब यहाँ पर देखते हैं इस चित्र में, यहाँ पर एक पीपल का पत्ता दिया हुआ है। पीपल के पत्ते में क्या है, ये बीच में एक सिरा है जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, मिड रिब। अब इसके दोनों तरफ इस तरह से और भी कई सारी वेन्स हैं जो कि जालिका के क्रम में है। मतलब ये जो सिराएं होती हैं वो क्या होती है, दो तरह की होती है पत्तियों में। एक इस तरह का जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, जालिका रूपी सिरा विन्यास। और कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिसमें ये जो मिड रिब के पैरेलल में चलती हैं वो सिराएं, तो इसे बोला जाता है समांतर रूपी वाला। तो दो तरह का सिरा विन्यास होता है किसमें, पत्तियों में। एक कैसा होता है, जालिका रूपी, और दूसरा क्या होता है, समानांतर वाला, पैरेलल, पैरेलल when. अब देखिए एक और क्रियाकलाप दिया गया है बच्चों के लिए। इसके लिए क्या क्या चाहिए, एक पौधा चाहिए साग का, पॉलीथीन के दो पारदर्शी थैले चाहिए। अब क्या किया गया, किसी भी हरे पौधे यानी पत्तियों वाले पौधे को ले आइए जो कि धूप में रखा हुआ है, उसको उठा के अंदर लाइए और उसमें कुछ पत्तों पर इस तरह से क्या दे दिया, पॉलीथीन बांध दीजिए। कुछ को खुला रहने दीजिए और कुछ पे पॉलीथीन बांध दीजिए। फिर थोड़ी देर तक इसको देखिए, देखिएगा तो कुछ घंटों के बाद आप क्या देखिएगा, कुछ घंटों के बाद हम देखते हैं क्या कि इस थैली के अंदर जल की बूंदें दिखाई देती है। अब ये जल की बूंदें कहाँ से आई, यहाँ पर देखिए ये जल की बूंदें जो हैं इस जगह पे कहाँ से आई? तो कहाँ से आई यह बात, कहाँ से आई? बाष्प निकलने से आई, किसे? पत्तियों से। तो पत्तियों क्या करती हैं? यह वाष्पोत्सर्जन करती हैं और इस प्रक्रम में पौधे द्वारा बड़ी मात्रा में जल को वायुमंडल में छोड़ते हैं। यानी पत्तियां क्या करती हैं? वाष्पोत्सर्जन करती हैं और बड़ी मात्रा में जल कहाँ जाता है? वायुमंडल में। तो इस हम लोग क्या बोलते हैं, जहाँ पे ज़्यादा जंगल होता है वहाँ पे बारिश काफ़ी अच्छी होती है। क्यों होती है? ज़्यादा जंगल है तो ज़्यादा पानी, यानी बाष्पोत्सर्जन होगा, हवा में जाएगा, फिर वो संघनन हो करके बादल बनेगा और बारिश करवाती है। तो हमने ये चीज़ देखा। अब देखिए, अब आगे जो देखने वाले हैं वो और भी महत्वपूर्ण है। इसके लिए आपको जरूरी है क्या? इस क्रियाकलाप के लिए पत्ती, स्प्रिट, बीकर, परखनली, बर्नल, जल, प्लेट एवं आयोडीन का विलयन। परखनली में एक पत्ती रखिए, उसमें पर्याप्त मात्रा में स्प्रिट डालें जिससे कि वो पूरी तरह से डूब जाए स्प्रिट में। अब परखनली को जल से आधे भरे बीकर में रखिए और बीकर को उस समय तक गर्म करिए जब तक कि हरा रंग पूर्णतः खत्म ना हो जाए उसका। अब पत्ती को परखनली से सावधानी पूर्वक बाहर निकाल के धो लीजिए और इसे एक प्लेट में रख दीजिए, उसके ऊपर आयोडीन की कुछ बूंदें डालिए। जैसे यहाँ पे देखिए इस चित्र में क्या है, इस परखनली में एक पत्ता को रखा गया जिसके ऊपर स्पिरिट से पूरी तरह से बंद मतलब डुबा दिया गया। अब उसको परखनली में पानी डालकर उसमें रखा, जब उसका रंग खत्म हो गया तो उसको निकाल लिया, उसको यहाँ धो करके बाहर रख दिया। अब देखिए क्या देखते हैं, जब उस पर आयोडीन के कुछ बूंदे डालते हैं तो हम क्या देखते हैं, चैप्टर टू में भी हमने देखा था ये वाला प्रयोग करके आयोडीन डाल करके हमने क्या देखा था, हमने देखा था क्या कि आलू में क्या है, मंड है कि नहीं। तो यहाँ पर भी हम वही देखेंगे, जब वो डालिएगा ना तो क्या हो जाएगा, उसका रंग नीला हो जाएगा या काला हो जाएगा। अगर ऐसा हो गया इसका मतलब उस पत्ती में क्या है, मंड है, स्टार्च है। सेम हमने आलू के साथ किया था पिछले चैप्टर में। अब ये देखिए कि इसका मतलब वहाँ पे मंड है, स्टार्च है, मतलब वहाँ पे क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। अब यह कार्बोहाइड्रेट इस जगह पे क्यों आया, क्यों आया और कैसे आया, तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको ध्यान से देखिएगा। क्या है कि पत्तियां पत्तियां प्रकाश और हरे रंग के एक पदार्थ की उपस्थिति में अपना भोजन बनाती। इस प्रक्रिया में जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करती है। इस प्रक्रम को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। यहाँ पे हमने क्या देखा, प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस। ये फोटोसिंथेसिस जो है ये क्या है, फिर से सुनिए, पत्तियां प्रकाश और हरे रंग प्रकाश और हरे रंग के एक पदार्थ की उपस्थिति में अपना भोजन बनाती है। इस प्रक्रिया में क्या-क्या चीज चाहिए? इस प्रक्रिया में जल और कार्बोहाइड्रेट, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, इसका प्रयोग करते हैं और बनाते क्या है? कार्बोहाइड्रेट यानी मंड बनाते हैं। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। अब देखिए, पत्तियां हरे रंग का जो एक पदार्थ होता है इसी को बोला जाता है क्या? पर्णहरित या क्लोरोप्लास्ट। मतलब पत्तियां क्लोरोप्लास्ट या पर्णहरित की उपस्थिति में और किसकी उपस्थिति में? सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में भोजन बनाती है। और भोजन के लिए जल चाहिए और क्या चाहिए? कार्बन डाइऑक्साइड। जल कहाँ से प्राप्त होता है? भूमि से प्राप्त होता है। कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से प्राप्त होता है? वायुमंडल से प्राप्त होता है। और भोजन बनाकर कार्बोहाइड्रेट बनाती है जो कि मंड के रूप में होता है, और इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। और इस प्रक्रम में कुछ चीज छोड़ती है, क्या छोड़ती है? ऑक्सीजन छोड़ती है, यानी ऑक्सीजन को वापस वायुमंडल में छोड़ती है। तो हम यहाँ पे क्या देखा कि प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया है ना, उसके उत्पाद क्या हैं? उसके उत्पाद दो हैं। क्या क्या? एक तो हो गया क्या? ऑक्सीजन, और दूसरा क्या हो जाता है? जो मंड बनाता है, कार्बोहाइड्रेट बनाता है, भोजन बनाता है। इसके अलावे जल भी वायुमंडल में बाष्पोत्सर्जित होता है। अब हम कह सकते हैं कि पत्तियों ने ही क्या किया? मंड का संश्लेषण किया तथा यह पौधे के किसी और भाग से यहाँ भाग से यहाँ से नहीं पहुंचा है, मतलब कहीं यहाँ पे और से नहीं पहुंचा, इन्होंने बनाया और बाद में इसी को अन्य जगहों पे पहुंचाया जाता है। अब इसके लिए भी एक प्रयोग करने के लिए बोला क्या कि पौधे युक्त एक गमले को एक अथवा दो दिनों के लिए अंधेरे कमरे में रख दीजिए। इस पौधे की एक पत्ती को आंशिक भाग को दोनों ओर से काले कागज से ढक दीजिए। अब पौधे को पूरे दिन के लिए सूर्य के प्रकाश में रख दीजिए। आंशिक रूप से काले कागज से ढकी पत्ती को तोड़कर उसमें मंड का जांच कीजिए। आप देखेंगे कि उसमें मंड नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वह काले कागज से ढका हुआ था और जो काले कागज से नहीं ढका हुआ था उसमें मंड उपस्थित है। इस तरह से पता चल जाएगा क्या कि कहीं और से पत्तियों में पहुंचता है मंड की वो खुद बनाते हैं। क्या समझ में आया कि एक पौधा लीजिए, उसमें कुछ पत्ती को खुला रहने दीजिए और कुछ पे कागज रंग से, काले रंग से ढक दीजिए और उसको धूप में रखिए। फिर दो दिन के बाद क्या कीजिए, जो ढका हुआ हिस्सा है उस पर भी मंड का चेक कीजिए और जो धूप में था उस पर भी चेक कीजिए। धूप वाले में आपको दिखेगा कि भोजन बना है, जबकि जो खाली था, ढका हुआ था काले रंग से, उस पर भोजन नहीं बनता है। तो क्लियर हो गया कि भोजन कहाँ बनाता है पौधे, उसके पत्तियों में ही बनता है। अब हम लोग देखने वाले हैं जड़ के बारे में, जड़ यानी कि रूट्स के बारे में।
जड़, रूट्स। अब चित्र को देखिए, यहाँ पे हम लोग पौधे को जल देते हैं हमेशा। देखिए इस चित्र में भी जल दिया जा रहा है, इसमें बच्चे जल दे रही है। जब हम लोग जल देते हैं तो जल कहाँ पे देते हैं? हम लोग देखते हैं उसके जड़ वाले हिस्से पे, जो कि मिट्टी के अंदर रहता है, नहीं मिट्टी पे जल देते हैं। अब एक प्रयोग दिया गया है कि इसके लिए हमें चाहिए दो गमले, कुछ खुरपी, कुछ मिट्टी, खुरपी, ब्लेड और कैंची और जल चाहिए। बगीचे से किसी खरपतवार खरपतवार के एक जैसे दो पौधे उखाड़ लीजिए। ध्यान रखिए कि उसके जड़ को कोई क्षति न हो। खरपतवार के एक पौधे को एक गमले में मिट्टी डाल दीजिए और उसमें डाल दीजिए, जैसे यहाँ पे है, और दूसरे में जड़ को काट करके डाल दीजिए और नियमित रूप से इसमें पानी डालिए। एक सप्ताह बाद देखते हैं क्या होता है। तो देखेंगे क्या कि एक सप्ताह बाद ये वाला पौधा तो सही रहेगा और ये क्या हो जाएगा, ये मुरझा जाएगा। क्यों? क्योंकि जड़ ही नहीं है, जड़ नहीं है तो वहाँ पे खनिज लवण और पानी ऊपर नहीं पहुँचता है। एक और क्रियाकलाप है कि मक्का और चने के बीज, रुई, कटोरी और जल चाहिए। दो कटोरी लीजिए, एक में भींगी हुई रुई रखिए और एक कटोरी में चने के तीन चार बीज और दूसरी में मक्का के दाने को रख दीजिए। जल डालकर रुई को हमेशा नम रखिए। जब हमेशा नम रखिएगा तो ये बीज क्या है, अंकुरित हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ये बीज क्या होगा, अंकुरित हो जाएगा। इसमें सफ़ेद सफ़ेद क्या निकलेगा, कोपल की तरह निकलेगा, अंकुरन निकलेगा। ये क्या है, ये जड़ है और इसको निकाल करके जब हम लोग मिट्टी में लगाते हैं तभी यह पौधे का रूप ले लेता है। तो जड़ जो है वो क्या करता है, उसका दो काम हो गया। पहला काम क्या हो गया, वह जमीन से जल और खनिज को खींच करके कहाँ पहुंचाता है, तने से होते हुए पत्तियों तक। यानी जल और खनिज लवण कौन खींचता है, जड़ खींचता है। दूसरा काम है कि यह मिट्टी में पौधे को अस्थिर रखता है। अगर जड़ ना हो तो पौधे मिट्टी में स्थिर नहीं रहेंगे, वो थोड़ा सा भी हवाएँ गिर जाएंगे। तो ये दो काम है किसका, जड़ का। अब देखिए जड़ की आकृति भी अलग-अलग तरीके की होती है। हमने अभी क्या देखा था उसमें, चने का और मक्का के जड़ में क्या समानता है, या दोनों एक प्रकार से भिन्न है। यहाँ पर देखिए, जब देखिएगा मक्का का जड़ इस तरह से निकलेगा और चने का जड़ इस तरह से निकलेगा। तो जड़ जो है ना वो भी अलग-अलग प्रकार की होती है, वो भिन्न-भिन्न प्रकार की होती है। आइए हम लोग देखते हैं दो तरह के जड़ को। यहाँ पर देखिए दो तरह का जड़ है। इस वाले में देखिए जड़ को, इसमें क्या है कि एक सिरा नीचे आ रहा है और उसके बगल से छोटी-छोटी सिराएं निकल रही हैं इसी तरह से, इस तरह से। और इस वाले चित्र में क्या है, इस वाले चित्र में क्या है कि यहाँ से एक सिरा की जगह पे कई सारे सिराएं इस तरह से निकल रही हैं। जैसे हम लोग नहीं देखे थे झाड़ी में ऊपर निकलता, वैसे जड़ यहाँ पे बहुत सारे निकल रही हैं। तो हम यहाँ पर देखते हैं इस तरह से जड़ कितने प्रकार से हो, हो सकते हैं। एक ऐसा वाला जिसे मूसला जड़ बोलेंगे, जिसमें एक मूल सिरा होता है और बाकी उससे निकलती है। और इस तरह के सिरा को क्या बोलेंगे, रेशेदार जड़।
मूल जड़ यानी कि मूसला जड़ यानी कि इसे टैप रूट बोलेंगे, और ये रेशेदार जड़ है यानी फाइब्रस जड़। तो हमने देखा कितने तरह का, दो तरह का जड़। जो बड़े वृक्ष होते हैं ना, उसमें मूलतः मूसला जड़ ही होता है, और जो झाड़ियाँ होती है, छोटे-छोटे पौधे होते हैं, उसमें झबरा जड़ पाया जाता है। क्या आपने ध्यान दिया है? अब देखिए एक चीज का ध्यान दीजिएगा कि अभी हमने क्या देखा था कि पत्तियों को देखा था। पत्तियों में कुछ में क्या था, एक ऐसे था उसमें दोनों साइड से, से निकलता था, और एक ऐसी थी पत्तियाँ जिसमें कि इस तरह से पैरेलल होती थी सिरा विन्यास। दो तरह की पत्तियाँ देखा था। तो ध्यान दीजिएगा कि वैसे पौधे जिसका सिरा विन्यास इस तरह से है जालीय रूप में, उसका जड़ मुसला होता है, और जिसमें पैरेलल होता था, सीधा होता था, वो कैसा होता है, वो झबरा जड़ होता है या रेशेदार जड़ होता है। तो दोनों में क्या है, दोनों में संबंध है। आप लोग पत्ती देख के बता सकते हो कि इसका जड़ कैसा है। अब हमने क्या देखा कि जड़ें मिट्टी से क्या करती हैं, जल और खनिज लवण अवशोषित करती है तथा तना जल एवं खनिज लवण को पत्ती तक पहुंचाता है। और पत्ती क्या करता है, पत्ती के अन्य भाग में जब पहुंचता है तो पत्तियाँ भोजन संश्लेषित करती हैं, भोजन बनाती है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में। और जब भोजन बन जाता है ना, इसी भोजन को तना पौधे के अन्य भागों तक पहुंचाता है और संग्रहित करता है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, जहाँ बाढ़ आती है, जिस इलाके में समस्या हो जाती है, जहाँ पे बर्फ पड़ता है, तो लोग क्या करते हैं, उस समय के लिए भोजन को अपने घर में संग्रहित कर लेता है कि जैसे बाढ़ आती है तो बाढ़ के समय हम उस खाना को खाएंगे। जहाँ पे बर्फबारी होती है वहाँ लोग बर्फ मतलब सर्दी के दिनों के लिए खाना संग्रहित करके रखते हैं। इवन आप अपने घर में भी देखा होगा कि खाना भोजन संग्रहित किया जाता है, जैसे गेहूं रखते हैं हम लोग, चावल का स्टॉक करके रखते हैं। ठीक उसी प्रकार पौधे भी अपने भोजन को संग्रहित करके रखते हैं, स्टॉक करके रखते हैं। इसका एग्जाम्पल देखिए, जैसे क्या गाजर, गाजर जो जड़ इतना मोटा हो जाता है, गाजर बन जाता है, मूली बन जाता है, ये शकरकंद, सलजम, टोपियों का, ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर पौधे अपना भोजन संग्रहित करते हैं, भंडारित करते हैं और हम लोग उसको उखाड़ के खा लेते हैं, अपना भोजन बना लेते हैं। जबकि पौधे वो भोजन इसलिए रखते हैं कि जब ज़रूरत पड़ेगी तब हम लोग उसी भोजन का प्रयोग करेंगे, मतलब पौधे उसी को खाएंगे। आप देखिएगा गाजर नीचे है ना, गाजर या मूली घर में लगाइए, देखिए कि मूली है वहाँ पे, उसको छोड़ दीजिए। जो छोड़ दीजिए कुछ दिनों के बाद जब उसमें फूल लगेगा, देखिएगा कि वहाँ जो मूली था, जो मोटी मूली, वो खत्म हो जाता है, वो जड़ के शक्ल में आ जाता है। क्यों? क्योंकि उस भोजन का प्रयोग वह पौधा कर लेता है। तो हमने यहाँ पर क्या देखा क्या कि भोजन को संग्रहित करता है कौन? पौधे भी। क्या आप इस बात से सहमत हैं कि तना दो तरफा मार्ग की तरह कार्य करता है? बिल्कुल करता है। पहला मार्ग क्या है? जड़ से लेकर के ऊपर पहुंचाता है पत्तियों तक क्या? खनिज लवण और जल को। और दूसरा मार्ग क्या होता है? वहां जब भोजन बन जाता है तो सबके जगह पहुंचा भी देता है, जड़ में, पत्तियों में, तना में, हर जगह पहुंचाता है तना। यानी तना जो है वो दो तरफा रास्ता है, इधर से ऊपर भी ले जाता है और ऊपर से नीचे भी ले जाता है। अब एक महत्वपूर्ण पार्ट को पढ़ने वाले हैं, वो है पुष्प, यानी पौधों के सबसे एक महत्वपूर्ण भाग। आपने फूल देखा होगा, कई तरह के होते हैं, लाल, हरा, पीला, बैंगनी, कई तरह के फूल होते हैं। घास में भी देखा होगा, मक्का में देखा होगा, हर जगह देखा होगा। जैसे यहाँ पे चित्र में देखिए, ये क्या है? ये गुलाब का फूल है। यहाँ पे ये पत्ती विहीन शाखा है जो कि उसका तना है, ये पत्तियां और इसमें फूल भी लगा हुआ है। जब किसी फूल को देखिए आप, चाहे वो धतूरा का हो या गुल्लर का हो, गुलाब का, सरसों का, बैंगन का, जब देखिएगा ना तो फूल में क्या होता है, एक रंग बिरंगा हिस्सा होता है, लाल, हरा, पीला, अलग अलग तरह का होता है। इसको पंखुड़ी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? पंखुड़ी बोलते हैं। पंखुड़ी यानी पेटल्स। और नीचे देखिएगा तो इस पंखुड़ी के नीचे जो एक होता है, एक हरे रंग का हिस्सा होता है, जो पंखुड़ी की तरह ही होता है, जो हर फूल में आपको दिखेगा। इसको बाह्य दलपुंज बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? दलपुंज। और पंखुड़ी को दूसरा नाम क्या है? दलपुंज भी बोलते हैं। अगले क्लास में हम लोग इन चीज़ों को विस्तार से पढ़ेंगे। तो खिले हुए फूल का दो प्रमुख भाग कौन कौन सा हो गया? एक हो गया पंखुड़ी या दलपुंज, और दूसरा हो गया ये क्या है, ये अलग अलग रंगों की होती है, इसी के कारण क्या होता है, फूल आकर्षक होता है। और दूसरा उसके निचले हिस्से में देखिए यहाँ पे ये क्या है, हरे रंग का पत्ती जैसा हिस्सा होता है, इसको बाह्य दलपुंज कहते हैं। अब देखिएगा कि यहाँ जो ये है ना हिस्सा हरे रंग का, यह क्या होता है, अलग अलग पौधे में कई अलग अलग क्वांटिटी में होता है, और ये दलपुंज भी अलग अलग क्वांटिटी में होता है, अलग अलग संख्या होती है। मुख्यतः यह चार या तीन इस तरह से ही दिखेगा, यानी बाह्य दल जो है वो तीन या चार दिखेगा, जो कि उस डंठल से फूल को जोड़ के रखता है। अब देखिए यहाँ पे एक फूल दिया हुआ है, ये धतूरा का फूल है। इस धतूरे के फूल को हम लोग देखेंगे और समझेंगे कि फूल का अलग-अलग हिस्सा कौन सा होता है। आइए यहाँ चित्र में देखिए, इस चित्र में अभी देखिए, अभी तक हमने क्या देख लिया है, हमने देखा कि इसको क्या बोलते हैं, पेटल्स, पेटल्स बोलते हैं या पंखुड़ी बोलते हैं या दल पुंज बोलते हैं। यहाँ ये जो हिस्सा है हरा वाला, इसको क्या बोलते हैं, बाह्य दलपुंज।
अब देखिए इसके अलावे आपको यहाँ पे दिख रहा है, है ये जो लाइनें दी हुई है, लाइन की तरह डंठी की तरह दिख रहा है, दिख रहा है ना। इसके ऊपर पे भी क्या है, ऊपर पे यहाँ पे कुछ इस तरह का बना हुआ है आकृति, तो डंठल भी है और यहाँ पे देखिए ये बना हुआ है। ये जो डंठल है इसको बोलते हैं पुंकेसर, इसको क्या बोलते हैं, पुंकेसर। और ये जो डंठल है, ये पुंकेसर यहाँ जिस जगह पे लगा हुआ है इसी को बोला जाता है क्या, स्त्री केसर, इसको बोलते हैं स्त्री केसर। अब ये जो डंठल की तरह दिख रहा है इसको हम लोग अगले चित्र में देखने वाले हैं। यहाँ पर देखिए अलग कलर करके दिया हुआ है। तो इसमें जो हिस्सा था, कौन सा हिस्सा, लंबा वाला हिस्सा डंठल का, ये वाला, इसको बोलते हैं तंतु या फिलामेंट। और ऊपर वाला जो हिस्सा ये है इसको बोलते हैं परागकोश या एंथर। ये पुरुष का क्या हो, ये फूल का पुरुष हिस्सा हो गया, यानी पुरुष जननांग बोल सकते हैं। अब यहाँ जो ये जड़ वाला जो हिस्सा होता है इसका, ये जहाँ पे लगा होता है वो क्या होता है, वो होता है स्त्री केसर। अब स्त्री केसर का हिस्सा यहाँ पर देखिए, स्त्री केसर का ऊपर वाला हिस्सा जहाँ पे कि वो लगा हुआ था पुंकेसर, यहाँ लगा हुआ था, यहाँ तक स्त्री केसर का हिस्सा है। तो ये जो स्त्री केसर का हिस्सा है इसमें देखिए मुख्य भाग कौन कौन सा है, ये वाला जो हिस्सा है इसको बोलते हैं अंडाशय। और यहाँ जहाँ पे ये लगा हुआ था इसको बोलते हैं क्या, वर्तिकाग्र। और ये जो डंठल टाइप दिख रहा है बीच में, इसको क्या बोलते हैं, वर्तिका बोलते हैं। अगर हम लोग इस अंडाशय को काटेंगे सीधा तो इस तरह से दिखेगा चित्र, और यहाँ से काट देंगे, सीधा कट कर देंगे तो इस तरह से दिखेगा। तो इसमें जो इस तरह से दिख रहा है ना, ये दाने दाना टाइप, ये क्या है, यह है बीजांड। देखिए यहाँ पे दोनों तरह से काटा गया, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य, तो क्या दिखा हमें, बीजांड दिखा। अब फूल कैसे फंक्शन करता है, कैसे उसमें फल का निर्माण होता है, ये हम लोग आगे पढ़ेंगे। अभी हमने क्या देखा, अभी सिर्फ पार्ट को देखेंगे। हमने देखा कि फूल में क्या होता है, दलपुंज होता है, बाह्य दलपुंज होता है, दलपुंज जिसे पंखुड़ी कहते हैं, पुंकेसर होता है और स्त्रीकेसर पाया जाता है। अब कुछ फूल जो ऐसे भी होते हैं जो इनसे अलग होते हैं, क्या देखिए हम देखेंगे कि फूल जो होता है ना उसमें बाह्य दल और पंखुड़ी देखने में हमेशा समान ही दिखते हैं। कोई पुष्प ऐसा भी होता है जिसमें बाह्य दल की संख्या और पंखुड़ी की संख्या असमान होती है।
क्या आप अब इस बात से सहमत हैं कि सभी पुष्पों की संरचना सदैव एक जैसी नहीं होती है? विभिन्न पुष्पों में बाह्य दल, पंखुड़ी, पुंकेसर, स्त्री केसर की संख्या में अंतर हो सकता है। बिल्कुल होता है। कुछ पुष्पों में तो इनमें से कुछ भाग अनुपस्थित रहते हैं। मतलब अभी जो नहीं बात कर रहे थे कि कोई ऐसा भाग है जो कि नहीं पाया जाता है। हाँ, ऐसा होता है कि कुछ पुष्प में कोई भाग नहीं हो पाया जाता है। तो हम लोग आगे जब विस्तार से पढ़ेंगे ना तो देखेंगे इन चीज़ों को। आपने पत्ती, तना, जड़ के लक्षण एवं कुछ कार्यों के विषय में पढ़ा, कैसा लगा जान के हमें बताइएगा। आज हमने शॉर्टकट में कई चीज़ें पढ़ी, कई महत्वपूर्ण बातों को पढ़ा। जब आगे का चैप्टर्स आएगा ना तो इन चीज़ों को और विस्तार से हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो कैसा लग रहा है ये हमें ज़रूर बताइएगा। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगला चैप्टर क्या है वो देखें। अगला चैप्टर है शरीर में गति। तो यह हम लोग अगले वीडियो में पढ़ने वाले हैं और यह चैप्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि शरीर में गति में हम लोग कई नई चीज़ें सीखेंगे। हमारे साथ बने।